नमस्कार दोस्तों। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट चेंजेस या amendment for CSR funding for NGO वो मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो के थ्रू। दोस्तों मैंने आपको बताया था कि हर NGO की रिक्वायरमेंट होती है फंड, और फंड डिफरेंट डिफरेंट टाइप के होते हैं। पब्लिक फंडिंग होती है, क्राउड फंडिंग होती है, स्टेट गवर्नमेंट होती है, सेंट्रल गवर्नमेंट होती है, कंपनीज कॉर्पोरेट सेक्टर से होती है एंड CSR फंडिंग होती है। CSR फंडिंग, फंडिंग का एक ऐसा मेथड जो आजकल सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। स्टॉक एक्सचेंज आया तो भी CSR फंडिंग से कनेक्टेड है। CSR funding is the most most important funding method for NGOs, और गवर्नमेंट इस पे बहुत ध्यान भी दे रही है और हर कॉर्पोरेट सेक्टर को CSR फंडिंग देनी है, लेकिन NGO प्रॉपर होनी चाहिए। क्योंकि गवर्नमेंट का मेन फोकस है CSR फंडिंग पे, इसलिए गवर्नमेंट ने नए नए रूल भी बनाए हैं, सुपरविजन किया है कि जो कंपनी आपको फंड दे रही है, चाहे वो गवर्नमेंट कंपनी हो, प्राइवेट कंपनी हो, उसका पैसा बिल्कुल सही तरीके से यूज होना चाहिए और उसी ऑब्जेक्टिव के लिए यूज होना चाहिए जिस ऑब्जेक्टिव के लिए आपको मिला है। अब दोस्तों क्वेश्चन ये था, मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में एक चीज एक्सप्लेन की थी कि CSR फंडिंग के लिए NGOs जो हैं वो एलिजिबल होनी चाहिए। कौन सी NGO एलिजिबल होनी चाहिए, उसमें कुछ मैंने आपको कंडीशन बताई थी। मैंने आपको बताया था कि आप 3 साल ओल्ड आपकी NGO होनी चाहिए और आपका अच्छा गुड ट्रैक रिकॉर्ड होना चाहिए, और साथ में एक इंपॉर्टेंट चीज बताई थी कि आपका ट्वेल्व ए और एटी जी में कंपलसरी रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। तो जब आपका ट्वेल्व ए एटी जी का कंपलसरी रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, तो मैंने आपको बहुत प्रीवियस वीडियो में बताया था कि उसमें टेन ट्वेंटी थ्री सी नहीं लिखा हुआ। दो तरह के रजिस्ट्रेशन होते हैं, ट्वेल्व ए एंड एटी जी का और टेन ट्वेंटी थ्री सी और एटी जी का। तो लोग कंफ्यूज भी होते हैं कि ट्वेल्व ए में और टेन ट्वेंटी थ्री सी में क्या अंतर है। तो मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया कि टेन ट्वेंटी थ्री सी में अगर रजिस्टर्ड है तो you are not eligible for the CSR funding. Government ने इस चीज को देखा कि जब कोई NGO या तो ट्वेल्व ए में रजिस्टर्ड है या टेन ट्वेंटी थ्री सी में, गवर्नमेंट ने तो खुद ही कह रखा है कि दोनों में से एक ही रजिस्ट्रेशन लोगे आप, दोनों नहीं ले सकते। तो क्या टेन ट्वेंटी थ्री सी जो जिसके अंतर्गत यूनिवर्सिटी चलती है, हॉस्पिटल चलते हैं, क्या वो CSR फंडिंग के लिए एलिजिबल नहीं है? गवर्नमेंट ने करंटली चेंज कर दिया और उसमें CSR के जो रूल रेगुलेशंस हैं या मिनिमम रिक्वायरमेंट है उसमें ट्वेल्व ए के साथ साथ एटी जी के साथ साथ टेन ट्वेंटी थ्री सी का भी रजिस्ट्रेशन इन्वॉल्व कर दिया। इसका मतलब वो NGOs जो टेन ट्वेंटी थ्री सी में हो या ट्वेल्व ए में हो, दोनों में किसी में भी रजिस्टर्ड है तो वो एलिजिबल हो जाएंगी CSR फंडिंग के लिए। तो एक बहुत बड़ी कमी थी इसमें, तो वो गवर्नमेंट ने अमेंड किया। गवर्नमेंट को तो जब भी पता लगता है प्रैक्टिकल प्रॉब्लम आ रही है तो उसका सोल्यूशन देती है। तो दोस्तों ये था एक छोटा सा चेंजेस, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट चेंजेस, क्योंकि काफी सारी NGO टेन ट्वेंटी थ्री सी में रजिस्टर्ड हो जाती हैं। अब आपका क्वेश्चन आएगा, सर कौन सी NGO है जो टेन ट्वेंटी थ्री सी में होती है जो ट्वेल्व ए में नहीं होती? उसके लिए मैंने वीडियो पहले डाली हुई है और कोई अपडेट आता है, कोई नई चीज आती है तो मैं आपको बताऊंगा। लेकिन अभी तक इसी वीडियो के साथ बने रहना, और अगर नई वीडियो और देखना चाहते हैं, यूनिट टॉपिक देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू सो मच, फिर मिलता हूँ नई वीडियो के साथ।